नमस्कार, मैं tarun verma और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में अपनी series OCD real life stories को आगे बढ़ाते हुए आपसे एक नया केस शेयर करूँगा। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं और मैं इस नए केस के बारे में आपको बताता हूँ। मैंने कई वर्ष चुप्पी में संघर्ष करते हुए बिता दिए। कैसे कोई इतनी बड़ी चीज़ को इतनी आसानी से छिपा देता है? क्या यह गिल्ट था, अपराध बोध था, या शर्म, या सिर्फ अज्ञान था जिसमें जो चल रहा था उसकी हद का पता ही नहीं था? क्या वह कोई ऐसी चीज़ थी जिसे कोई नाम दिया जाना ज़रूरी था, या वो एक सोच थी कि यह बस एक प्राकृतिक तरीका है बड़ा होने का? जो भी था वो OCD का मेरे जीवन पर बहुत गहरा असर पड़ा है। मेरे स्कूल के ग्रेड्स कम हो गए, मेरा सामाजिक जीवन अस्त व्यस्त हुआ और यहाँ तक कि मैंने यूनिवर्सिटी में पढ़ाई भी अधूरी छोड़ दी। एक तरीका जिससे मेरा OCD खुद को अभिव्यक्त करता है वह है कीटाणुओं से दूषित होने का भय, जिसमें सामान्य से कृत्य जैसे किसी दूसरे का मेरी चीज़ को छू देना मुझमें बहुत से ऑब्सेसिव विचार ले आता है कि इससे मेरी भी हानि होगी। पर यह बस इतना ही नहीं था, मेरे OCD की यातना निरंतर बनी रहती है। इंट्रूसिव थॉट्स, अनचाहे विचार बाढ़ की तरह आते रहते हैं और साफ स्पष्ट मानसिक चित्र जो आक्रामक या कामुक स्वभाव के होते हैं वे प्रकट होते रहते हैं। इस हद तक कष्ट झेलने पड़ते थे कि मैं घंटों तक कंपल्जन्स के अधीन होके बाथरूम में आदतन धोने का काम करती थी। डर इतना बलशाली था कि मैं कुछ समय के लिए तो खुद को घर की चार दीवारी में ही कैद कर लेती थी ताकि बाहरी दुनिया से सारे संपर्कों से बच सकूं। और समाज में अलग थलग पड़ जाने का डर, नीचा महसूस कराए जाने का भय और दूसरों को OCD के बारे में अल्प ज्ञान का होना, ऐसे कई सारे कारण बने जिस वजह से मैंने अपनी इस लाचार कर देने वाली बीमारी को छुपाया। अब मैं पाती हूँ कि यह चुप्पी मुझे तोड़ देनी चाहिए ताकि अन्य लोग इस तरह से पीड़ित ना हो जैसे कि मैं हुई। ये मेरे जीवन के अनुभवों के निचोड़ हैं। शुरुआत, the beginning. चौदह वर्ष की आयु में मुझे कोई आइडिया ही नहीं था कि एक मानसिक बीमारी क्या होती है, कैसे पता चले कि मुझे मानसिक बीमारी है या मदद कहाँ मिलेगी, इस बारे में कुछ भी जानकारी नहीं थी। मुझे OCD के लक्षण सबसे पहले तब देखने में आए जब मैं चौदह साल की थी। मेरे लिए यह मायने ही नहीं रखता था कि यह कैसे ट्रिगर हुआ। मायने बस यह रखता था कि हम ये जानें कि इसके होने में हमारा कोई दोष नहीं था। OCD का कोई कारण ज्ञात नहीं है, ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है जो कह दे कि किसको होगा और यह किसको नहीं होगा।
OCD किसी को भी प्रभावित कर सकता है। यह आपके बैकग्राउंड पर निर्भर नहीं करता कि आप कौन हैं और कहाँ से हैं। हालांकि वैज्ञानिक कई तरह के कारण बताते हैं, पर पक्के तौर पर नहीं कह सकते कि किसमें संभावना है OCD होने की। मैं यह भी जानती हूँ कि इसे उतना बुरा नहीं बन जाना चाहिए था जितना कि यह मेरे मामले में बना। जब मैंने OCD के लिए मदद ली, उससे काफ़ी समय पहले ही शायद इसको पकड़ में आ जाना चाहिए था, पर उस समय 14 साल की उम्र में मुझे कोई आइडिया ही नहीं था कि मानसिक बीमारियां आखिर होती क्या हैं। कैसे पता चले कि मुझे कोई मानसिक रोग है या मदद के लिए कहाँ जाया जाए। स्कूल में मानसिक स्वास्थ्य के बारे में शिक्षा दी जाती तो शायद मेरी मदद हो जाती। मेरी कंपल्जन्स बहुत बढ़ती जा रही थीं। धीरे धीरे मेरे जीवन पर ये हावी होती गई। मैं स्कूल से घर आती थी, अपने कपड़े धोने के लिए फेंक देती थी और कई घंटों तक अंतहीन समय बाथरूम में बिताती थी। मेरा स्कूल का कार्य भुगत रहा था। मैं दूषित होने के डर से एकाग्र होकर पढ़ भी नहीं पाती थी और घर पे स्कूल की कोई भी चीज़ को हाथ नहीं लगाती थी। मैंने अंततः स्कूल छोड़ दिया और हमेशा के लिए घर में कैद हो गई। मैंने अपने सभी दोस्त खो दिए। पहले से कई गुना अधिक अकेली पड़ गई। यहाँ तक कि जब उस वर्ष के हेड बॉय ने जब मुझसे बात करने की कोशिश की, मैंने उसे सच नहीं बताया, कहीं मुझे सभी लोग अजीब ना कहने लगे। पीछे मुड़ के देखती हूँ तो लगता है कि मदद लेने के कई मौके थे, पर मैं कभी भी इतनी बहादुर नहीं थी और ना ही मुझे कभी इतना सहारा मिला जो मुझे चाहिए था। और कई बार तो मुझे बहुत से गैर ज़रूरी जतन करने पड़ते थे ताकि इसे एक राज रख सकूं। मुझे स्कूल में दोबारा भर्ती होने के लिए गिड़गिड़ाना पड़ा और ईमानदारी से कहूँ तो मुझे बेवकूफ़ जैसा महसूस होता था। किसी तरह से बस संकल्प करके मैंने ताकत जुटाई, सहन शक्ति और विश्वास के साथ मुझे एक रास्ता मिला और मैंने अपनी चॉइस की दूसरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया। यूनिवर्सिटी के दिन फ्रेशर के तौर पर पहले सप्ताह में सब उत्तेजित माहौल में घुले मिले पड़े थे। बहुत एक्साइटमेंट थी और यही वो समय था जब चीज़ें बहुत बदतर होती गई मेरे लिए, जब मैं अपने कमरे से बाहर निकल ही नहीं पाती थी। मैं अपने सबसे न्यूनतम स्तर पर आ गई थी। इसी समय मुझे आत्महत्या के विचार आने लगे। इसी समय जब मैं संकट काल में थी, इंटरनेट पर खोज करते हुए तभी मुझे पता चला कि मुझे शायद OCD हो सकता है। खुशकिस्मती से यूनिवर्सिटी में एक बहुत बढ़िया, बेहद सुलभ काउंसलिंग सेवाएं उपलब्ध थीं। हालांकि वो मेरे OCD का इलाज नहीं देते थे, पर मैं समझ गई कि ये वही था जिसकी उस समय मुझे सबसे ज़्यादा आवश्यकता थी। मेरे काउंसलर के साथ मिलकर हमने एक एक्टिविटीज़ की योजना बनाई। मैंने डिसाइड किया कि यूनिवर्सिटी से थोड़ा एक टेम्परेरी लीव लेती हूँ, छुट्टी लेती हूँ और फिर वापस अपने घर जाकर अपने डॉक्टर को दिखाती हूँ।
मैंने फिर यूनिवर्सिटी शिक्षा का दूसरा चरण शुरू कर दिया। इलाज के बाद मैं काफ़ी बेहतर होने लगी और फिर मुझे अपनी मनपसंद यूनिवर्सिटी में फिर से दाखिला मिल गया, क्योंकि मैंने यूनिवर्सिटी की अथॉरिटीज़ को समझाया कि कैसे OCD की वजह से मेरी जो परीक्षाओं की जो तैयारी थी वो रुक गई थी और मेरे ग्रेड्स इस वजह से कम हो गए थे। इस बार मैं अब बहुत तैयार थी और किसी तरह से पहला स्थान मैंने प्राप्त कर लिया। आपको OCD हो सकता है और फिर भी आप सफल हो सकते हैं, इसका मैं बहुत बड़ा उदाहरण हूँ। मैंने अपने पूरे कोर्स में फर्स्ट पोजीशन हासिल की और मुझे गोल्ड मेडल भी मिला। यह आसान नहीं था और मैं हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाती थी, पर वो उतना ही OCD के कारण था जितना कि डिप्रेशन के कारण हुआ था। यह अक्सर होता है कि ये दोनों साथ-साथ अनुभव होते हैं, पर मुझे मेरे विश्वविद्यालय की डिसेबिलिटी सेवाओं का सहयोग मिला और फिर से मैंने काउंसलिंग करा के मदद ली एवं बेहतरीन दोस्तों का समूह भी वरदान की तरह मुझे मिला। एग्ज़ाम देना बहुत कठिन था, पर अनचाहे विचारों से जूझना, वो भी जटिल गणित के सवालों को हल करते समय एक नया ही आयाम जोड़ देता था मेरी बीमारी में। मैं धन्य हूँ उन डिसेबिलिटी सर्विसेज की जिनसे मुझे रेस्ट के लिए विराम मिलता था और अतिरिक्त समय भी मिलता था ताकि उस वक्त की भरपाई हो सके जो अनचाहे विचारों से लड़ने में बीत जाता था। इस तरह मुझे अपने OCD से कम क्षति पहुंची। मुझे कुछ रिलैप्स हुए यूनिवर्सिटी में, पर अक्सर मेरा डिपार्टमेंट बहुत सहनशील और समझदार था, पर दूसरी तरफ मेरा एक डॉक्टर था, तो बस उसके तो क्या ही कहने। मेरा डॉक्टर और मैं। एक बार कॉलेज में एक मेडिकल इवेंट हुआ, कुछ ऐसा कैंप लगा। वॉलंटियर के तौर पर मैंने एक आइस ब्रेकर का उपयोग किया था। वह कुछ ऐसा था, एक कागज़ पर एक ऐसा राज लिखो जो आप नहीं चाहेंगे कि अन्य लोगों को पता चले और उसे एक लिफाफे में सील कर दो। अब उस लिफाफे को अपने बाएं बैठे व्यक्ति को पास कर दो। कैसा महसूस होता है अब? चिंतित, घबराहट, भय लगता है? अब अपने डॉक्टर के पास जाना ताकि आप अपने मानसिक स्वास्थ्य के बारे में बात कर पाएं। कुछ ऐसा ही है डॉक्टर के पास जाकर अपनी प्रॉब्लम को बताना। अपने मानसिक स्वास्थ्य के बारे में डॉक्टर को बताना भी कुछ ऐसा ही अनुभव होता है जिसमें बहुत सी चिंताएं, घबराहट और डर लग जाते हैं। इस एक्टिविटी की मदद से मैंने बड़े सारे पार्टिसिपेंट्स को ये बताया कि क्यों मेंटल हेल्थ के बारे में बात करना इतना मुश्किल हो जाता है, क्यों हमें इतने सारे डर पकड़ में आ जाते हैं और क्यों ये ज़रूरी है कि हम अपने डॉक्टर को जाकर बताएं कि हमें क्या हुआ है। मुझे OCD का डायग्नोसिस मिलने से पहले चार पांच बार अलग-अलग डॉक्टरों के पास जाना पड़ा और अक्सर मुझे नहीं लगता था कि मेरे जो डॉक्टर हैं उस समय मेरी हालत को कुछ खास समझ भी पाते थे।
मैं उस समय सिर्फ जनरल फिजिशियंस के पास जाती थी। मेरे हाथों का इलाज किया गया क्योंकि मैं बहुत अधिक हाथ धोती थी, पर इससे ज़्यादा कुछ भी निकल के नहीं आया। डॉक्टरों ने मुझे कुछ भी नहीं बताया। फिर एक बार किसी जनरल फिजिशियन ने मुझे सेल्फ हेल्प किताब पढ़ने का सुझाव दिया, जो उसने एक किताबों की सूची में से मुझे इंडिकेट किया था। उस समय मैं बाहरी दुनिया से कुछ भी घर में नहीं लाती थी, सो मैंने उस किताब को भी फेंक दिया। एक बार उसने मुझे सलाह दी कि मैं अपनी यूनिवर्सिटी में जो डॉक्टर आते हैं उनको दिखाऊं, पर मसला ये था कि मैं वहाँ रजिस्टर ही नहीं करवा पाई थी खुद को, क्योंकि मेरे OCD ने सही फॉर्म भरना मेरे लिए बहुत मुश्किल बना दिया था। फॉर्म ही नहीं भर पाई तो मैं डॉक्टर को क्या दिखाती। पर ध्यान दें, अपने डॉक्टर के पास जाना बंद ना करें। डॉक्टर भी रेस्टोरेंट में मिलने वाले कुछ डिशेस की तरह होते हैं। कुछ का स्वाद बहुत मीठा होता है तो कुछ का स्वाद उल्टी कर देना जैसा होता है। पर यह भी ध्यान दें कि अपने इस डॉक्टर के अलावा किसी और डॉक्टर के पास जाकर सेकंड ओपिनियन लेने से भी डरे ना। यूनिवर्सिटी में मेरा जो डॉक्टर था वो बहुत शानदार था, बहुत सहयोग देता था और मैंने उसके साथ बहुत बढ़िया रैपो भी बनाया, बहुत अच्छा रिलेशन बन गया, पर वो हमेशा काम पे नहीं आता था। एक घटना ऐसी हुई कि मुझे एक अन्य डॉक्टर के पास जाना पड़ा जब मैं अपने OCD और डिप्रेशन से बहुत संघर्ष कर रही थी, जो कि मेरे पढ़ाई करने की क्षमता पर गंभीर प्रभाव डाल रहा था। पर मुझे मदद करने की बजाय उसने मेरे संघर्षों को कम आंकते हुए उन्हें मेरे तुच्छ बहानों के तौर पर देखा। उसने असल में मुझसे यह कहा, तुम 24 की हो, तुम्हें पता होना चाहिए कि कब मदद लेनी है। असल में यही वो रवैया है जो पहले ही मुझे रोकता है कि मैं कोई मदद लेने जाऊं। डॉक्टरों को कई बार पता नहीं चलता कि वो कुछ ऐसा बोल देते हैं जिसकी वजह से पेशेंट का उनके पास आना और भी मुश्किल हो जाता है, और वो भी खासकर जब पेशेंट को कोई मेंटल इलनेस हो। इसके बाद मैं बस बेहोश सी रहने लगी। अपने हॉस्टल के एक कमरे में सिकुड़ी हुई पड़ी रहती थी। मैं बहुत धन्य हूँ उस दोस्त के लिए जो मुझे सांत्वना देने आया। मैंने यह भी देखा कि अक्सर ऐसा लगता है कि ये जो जनरल फिजिशियंस हैं, डॉक्टर्स हैं, आपको जल्द से जल्द बाहर भेजना चाहता है। 10 मिनट बहुत कम होते हैं अपनी मानसिक समस्याओं के बारे में बताने के लिए, खासकर कि तब जब आप पहली बार खुल के उन्हें कुछ बता रहे हों। वैसे आप चाहें तो आप दोगुने समय के लिए 2 स्लॉट की बुकिंग भी कर सकते हैं, और यह भी मैंने किया कई बार, पर इसका भी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि ये डॉक्टर आपको सुनते ही नहीं थे। आप अपने अधिकारों के बारे में जान लें जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं। और अगर आपने OCD के बारे में कुछ जानकारी ली है और अगर आप खुद को समझ पा रहे हैं कि शायद आपको OCD हो सकता है, तो डॉक्टर के पास जाकर अपनी समस्या के बारे में बताएं और इंडिकेट करें कि शायद आपको यह बीमारी हो सकती है, तो ज़रा इसे डायग्नोज करके देखें। ऐसा करना ज़रूरी होता है क्योंकि कई बार डॉक्टर जो है वो थोड़ी लापरवाही कर देते हैं क्योंकि वो बहुत बायस्ड होते हैं।
रिकवरी फ़ेज़। कई सालों तक मदद के लिए इंतज़ार करने के बाद मुझे बस कुछ ही महीनों का और इंतज़ार करना था ताकि सीबीटी ले पाऊँ, जिसका लक्ष्य होता है कि व्यक्ति की मदद की जाए जिससे वह सीख सके अपने विचारों और व्यवहारों में बदलाव कैसे लाना है। इसने मेरी ज़िंदगी बदल डाली। ERP, exposure and response prevention, अपने भय का सामना करना और कंपल्जन्स का प्रदर्शन ना करना, ये कुछ ऐसा इलाज था जिसमें मैं समझी कि ऑब्सेशंस के वक्त अपनी बेचैनी को देखना क्यों ज़रूरी होता है, यह समझना होता है कि कैसे यह बेचैनी बढ़ती है और अंततः कम होती है। फिर यह एहसास कराया जाता है इसमें कि मुझे वास्तव में कोई हानि तो हुई नहीं जब मेरी एंजाइटी बहुत बढ़ गई, और कई सारे स्टेप बाय स्टेप गोल्स रख के कई सारे ऐसे बिहेवियरल टारगेट पूरे किए जाते हैं, अलग-अलग सोर्सेज जो हैं ऑब्सेशंस और कंपल्शंस के उनको दूर किया जाता है। ये सब मैंने सीखा जो कि ईआरपी के हिस्से थे। मुझे याद आता है अपनी ये जो हायरार्की थी, लिस्ट थी अपने ऑब्सेशंस और कंपल्शंस की, उसमें कुछ छोटे और हल्के से लक्ष्यों को हासिल कर लेने के बाद मेरे थेरेपिस्ट मुझे एक वीडियो गेम के स्टोर पर लेके गए और मुझे चुनौती दी, बड़ी अजीब सी, कि इनमें से एक गेम को चाटो। कीटाणुओं को खाते हुए मुझे सही मायने में बहुत डर लगा कि इससे तो मुझे अब एचआईवी का संक्रमण हो जाएगा, अगर मैंने एकदम से अपने हाथ नहीं धोए तो मैं तो बीमार हो जाऊंगी, मर सकती हूँ मैं। पर मैं हाथ धोने से खुद को रोक रही थी। इसके बजाय मैं एक एचआईवी टेस्ट कराने गई, वह नेगेटिव आया। यही एक सफलता का क्षण था। पहली बार मुझे चैन मिला था, जैसे कोई आदमी जेल से निकलकर आया हो, सोचता हुआ कि अब क्या होने वाला है मेरी ज़िंदगी में। अगले एक साल में मैंने बहुत कठिन परिश्रम किया अपनी कंपल्शंस को कम करने के लिए, और यह परिश्रम तब तक करती रही जब तक कि मेरा जीवन सामान्य नहीं हुआ। मुझे अभी भी अनचाहे विचारों का सामना तो करना पड़ता है, पर मैं ऐसा महसूस करती हूँ कि मैं एक ऐसी जगह हूँ जहाँ मैं इन्हें चुनौती दे सकती हूँ। सीबीटी की सफलता का दर बहुत बढ़िया है, पर यह सबके लिए काम नहीं करती। हालांकि आप चेक ज़रूर कर लें कि आपको सही इलाज मिल रहा है या नहीं। मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, इसलिए मैं कुछ सजेशन तो दे नहीं सकती, कोई दावा भी नहीं कर सकती, पर मैं दवाइयों से दूर रही क्योंकि मैं इस विचार से ही नफरत करती थी कि दवाइयों से मुझे अपनी बीमारी ठीक करनी है। पर इसका मतलब यह नहीं है कि यह आपके इलाज में फ़ायदा नहीं कर सकती। हालांकि मैं उसे कोई कारगर लंबे समय तक टिकने वाला इलाज नहीं मानती। मेरे OCD ने मुझे कुछ खौफनाक स्थितियों में ला खड़ा किया है और किसी भी एक बुरी आदत की तरह भागते रहना मेरे जीवन का एक अहम हिस्सा बन गया है। जब मैंने यूनिवर्सिटी छोड़ी तो एक मसला था कि मुझे सभी डिपार्टमेंट से क्लियरेंस लेनी थी कि मैं अब यहाँ नहीं होंगी, पर इसका अर्थ था कि अब मुझे सब तरह के फॉर्म भरने होंगे अपने हाथों से। मैं यह करने में सक्षम नहीं हुई अपने OCD की वजह से। सो मैंने बस उन्हें एक ईमेल भेज दिया और इस मामले को रफा दफा कर दिया। मैंने इसे काफ़ी समय तक इग्नोर किया, सोचते हुए कि मुझे सज़ा क्यों मिल रही है OCD होने के कारण।
और जब तक मैंने ये रियलाइज़ किया कि अब अवॉइडेंस कोई अच्छा विकल्प नहीं है, तब तक बहुत नुकसान हो चुके थे। मेंटल हेल्थ की एडवोकेसी बहुत ज़रूरी है। एडवोकेसी मतलब अपने अधिकारों को समझना और दूसरे लोगों को भी बताना कि उनके क्या अधिकार हैं और उनको कैसा इलाज लेना चाहिए और किस तरह का इलाज अलग-अलग लोगों के लिए ज़रूरी होता है। काश मुझे एडवोकेसी के बारे में तब उस समय पता होता। इससे मेरी बहुत सी मुश्किलें और उलझनें ख़त्म हो जाती और मुझे बहुत सी चीज़ों से सामना करने में मदद भी मिलती। OCD जीवन को कई तरह से प्रभावित करता है और मुझे चिड़चिड़ापन होता है कि इसने मुझे अभी तक जकड़ के रखा है, भले ही मैं खुद को रिकवर हुआ समझती हूँ। अगर सही समय पर मैं अपने लिए आवाज़ उठा पाती या सही तरह से डॉक्टरों को अप्रोच कर पाती, सही तरह के डॉक्टर खोज पाती, थेरेपिस्ट से पहले मिल पाती, तो शायद मैं काफ़ी बेहतर बहुत पहले ही हो जाती। मैं इसमें किसी और को दोष नहीं दूंगी। कहीं ना कहीं इस एडवोकेसी की कमी की वजह से, मेंटल हेल्थ पर बहुत एक्टिवली चर्चा ना होने की वजह से बहुत से लोग सफ़र करते हैं। लंबे समय तक वो सही इलाज नहीं ले पाते। इसलिए ज़रूरी है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जिन्हें ये बीमारियां हुई हैं, खासकर कि OCD जब हो, तो ज़रूरी है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपस में इसके बारे में बात करें और क्या सही इलाज होना चाहिए, कौन सा इलाज लिया जाना चाहिए, किसको अप्रोच करना चाहिए, इसके बारे में लोग सही तरह से जानकारी सही समय पर लें, तभी वो अपनी लाइफ में बहुत सारा डिस्ट्रेस रोक सकते हैं, उससे बचाव कर सकते हैं। मानसिक स्वास्थ्य के साथ जो मान्यताएं जुड़ी हुई हैं, वे ना ही केवल मानसिक बीमारियों का अनुभव करने वालों के लिए मुश्किलें बढ़ाती हैं, अपितु उनके लिए भी जो किसी मानसिक बीमार की देखभाल करने में और उसकी सहायता करने में लगे हुए हैं। मैं एक ऐसी संस्कृति में रहती हूँ जहाँ प्रतिष्ठा और सम्मान ही सबसे पहले आता है, जहाँ समाज को हम ऊपर रखते हैं और घर में चाहे कुछ भी हो रहा हो उसको हम नज़रअंदाज करने में भी चूकते नहीं, जहाँ एक छवि बना के रखना ही सर्वोपरि है, जहाँ केवल सकारात्मक पहलुओं को ही आगे रखा जाता है और उन्हीं पे बात होती है। एक ऐसा समाज हमने बना लिया है जहाँ बस बच्चों के लिए यही ज़रूरी है कि वो ए ग्रेड लें, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लें, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे एंट्रेंस एग्ज़ाम दें, बढ़िया से बढ़िया जॉब मिले, बस इसी के बारे में चर्चाएं होती हैं आसपास। इस बारे में तो कोई ध्यान ही नहीं देता कि शायद वो लड़का, शायद वो लड़की डिप्रेशन से संघर्ष कर रही होगी। जहाँ ये बताना तो ज़्यादा ज़रूरी है कि मेरी बेटी वकील है, जबकि ये नहीं बताएंगे कि उसने एंग्जाइटी से भी संघर्ष किया है। जहाँ ये तो बताना ज़रूरी है कि मेरा बेटा डॉक्टर है या उसने यूपीएससी क्लियर किया है, पर यह बताना ज़रूरी नहीं कि उसको डिप्रेशन या OCD हुआ था जब वो तैयारी कर रहा था या कर रही थी। मानसिक स्वास्थ्य के बारे में खुलकर बात करने से मेरा जीवन बहुत सरल हो जाता और शायद मैं आज के मुकाबले बहुत बेहतर कंडीशन में होती और शायद वो सब अचीव कर पाती अपने एकेडमिक लाइफ में, अपने करियर में, जो कि शायद मैं कभी चाहती थी जब मैं बहुत छोटी थी। इसलिए मैं अपनी कहानी बता रही हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सही समय पर अवेयर होकर इस गंभीर बीमारी का इलाज ले सकें। एक ज़रूरी सलाह, अगर आप अपने परिवार से बात नहीं कर पाते हैं तो निश्चित करें कि आपके पास कोई हो बात करने को। अपने मित्रों से खुलकर बात करना सबसे श्रेष्ठ काम था जो मैंने आज तक किया। मानसिक स्वास्थ्य के स्टिग्मा को दूर करने का सबसे अच्छे तरीका है कि उसके बारे में बात की जाए। अंततः मुझसे एक दिन पूछा गया कि अगर मुझे चुनाव करने की अनुमति दी गई तो क्या मैं अपने OCD से मुक्त होना चाहूँगी? स्वाभाविक सी बात है कि हाँ, मैं OCD से मुक्त होना चाहती हूँ, पर मैं इससे हुए अनुभवों को खुद से अलग होता देखना नहीं चाहती और मैं खुशकिस्मत हूँ कि मैं बहुत से लोगों को OCD के बारे में बता पाई और उनको सही दिशा दिखा पाई और मैं इस काम में आज भी लगी हुई हूँ। और यही मेरी उम्मीद है कि मेरी इस स्टोरी से या मेरी दी गई इस जानकारी से आपका भी भला हो और आपके किसी फैमिली मेम्बर का भी भला हो और सही इलाज लेकर आप सही समय पर अपने जीवन को बेहतर बना सकें, ताकि बेवजह होने वाली पीड़ा और संघर्ष को बचाया जा सके और जीवन में जो चाहते हैं वो हासिल किया जा सके। आज की ये स्टोरी यहीं समाप्त होती है। उम्मीद है ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी और आप इसे दूसरे लोगों से भी शेयर करेंगे। चैनल के साथ बने रहें। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर लें। यह वीडियो यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।